दुनिया भर में समुद्री कछुओं की सात जीवित प्रजातियाँ पाई जाती हैं। Olive Ridley Turtles दुनिया के सबसे छोटे और सबसे प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाले समुद्री कछुओं में से हैं। Olive Ridley का नाम इसके ऑलिव रंग के खोल के कारण पड़ा है। ये टर्टल्स कार्निवोरस यानी मांसाहारी होते हैं और मुख्य रूप से जेलीफिश, झींगा, घोंगे, केकड़े, मोलास्क और विभिन्न प्रकार की मछलियाँ और उनके अंडे खाते हैं। Olive ridley turtles Pacific, Atlantic और इंडियन ओशियन के ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन्स में पाए जाते हैं, खासकर वहाँ जहाँ पानी गर्म होता है। ये कछुए अपना पूरा जीवन समुद्र में बिताते हैं, परंतु मादा कछुए अंडे देने के लिए हज़ारों किलोमीटर की दूरी तय करती है। हज़ारों मादाएँ सामूहिक घोंसले बनाने के लिए एक ही समुद्री तट पर एक साथ आती हैं और अपने अंडे देती हैं। इस मास नेस्टिंग फिनोमेना या सामूहिक घोंसले बनाने की प्रक्रिया को अरिबाडा कहा जाता है, जो दुनिया भर में केवल कुछ ही गिने चुने समुद्री तटों पर होता है। वास्तव में अरिबाडा एक स्पेनिश शब्द है, जिसका अर्थ है आगमन या अराइवल। कछुए अपने अंडे देने के लिए नदी के मुहाने और खाड़ियों के पास वाले समुद्री तटों का चयन करते हैं। प्रत्येक वयस्क मादा एक समय में लगभग 100 से 140 अंडे दे सकती है। ये कछुए मैक्सिको, भारत, निकारागुआ और कोस्टारिका के तटों में बड़े पैमाने पर घोंसले बनाते हैं। भारत में Odisha के केंद्रपाड़ा ज़िले में Gahirmatha समुद्री तट दुनिया में Olive Ridley Turtles का सबसे बड़ा नेस्टिंग साइट है, जो भीतरकनिका वन्यजीव अभयारण्य का एक हिस्सा है। ऐसा नहीं है कि ये कछुए सिर्फ़ Odisha के समुद्री तटों पर ही घोंसले बनाते हैं। Olive Ridley कछुए भारत के अन्य तटों पर जैसे पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, गुजरात और महाराष्ट्र के तटों पर भी कई घोंसले बनाते हैं, लेकिन कम। अकेले भारतीय समुद्री तटों पर हर साल साढ़े पाँच लाख से अधिक घोंसले बनाए जाते हैं। हर साल नवंबर और दिसंबर के बीच इंडिया के Eastern Coast, खासकर Odisha के Gahirmatha और ऋषिकुल्या तटों पर ये कछुए आते हैं और घोंसला बनाने के लिए अप्रैल और मई तक यहीं रहते हैं। अंडे देने के लिए तट पर आने से कई दिन या सप्ताह पहले ही मादा कछुए तट से दूर एकत्र होना शुरू कर देते हैं। घोंसला बनाना जनवरी के अंत से फरवरी की शुरुआत तक होता है। अरिबाड़ा या मास नेस्टिंग इवेंट लगभग 28 दिनों के लूनर साइकिल पर होता है। अधिकतर अरिबाड़ा इवेंट्स की शुरुआत लूनर साइकिल की लास्ट क्वार्टर के आसपास और अमावस्या से ठीक पहले की सबसे अंधेरी रातों के दौरान होता है। दिलचस्प बात यह है कि वयस्क मादाएँ अंडे देने के लिए उसी समुद्री तट पर लौटती हैं जहाँ वे पैदा हुई थी। इसका मतलब यह है कि ऋषिकुल्या तट पर पैदा हुई मादा वयस्क होने पर कहीं और घोंसला नहीं बनाएगी। लगभग दो महीनों के इंक्यूबेशन के बाद वयस्क मादा कछुए अपने अंडे छोड़कर दोबारा गहरे समुद्र में लौट जाती हैं। बाद में अपने आप अंडे फूटना शुरू हो जाते हैं। प्रत्येक बेबी कछुए का आकार एक माचिस के डिब्बे के बराबर होता है और समुद्र तट रेंगने वाले नन्हे Olive Ridley कछुओं के बच्चों से भर जाते हैं, जो विशाल महासागर की ओर अपनी पहली यात्रा शुरू करने के लिए बिल्कुल तैयार होते हैं, जहां वे अपना बाकी जीवन तैरने, खाने और लंबी दूरी की यात्रा करने में बिताएँगे।
लगभग तेरह साल बाद वयस्क होने पर ये कछुए दोबारा अंडे देने के लिए इन्हीं तटों पर लौट कर आते हैं और ये चक्र इसी तरह चलता रहता है। oliveridley कछुओं में अर्थ के मैग्नेटिक फ़ील्ड को महसूस करने की क्षमता होती है। जब ये कछुए पहली बार अंडों से निकलते हैं तो लाइट, स्मेल, टेम्परेचर्स जैसे कई फैक्टर्स के साथ साथ समुद्र तट का प्रिसाइज जियोमैग्नेटिक लोकेशन उनके ब्रेन में इम्प्रिंट हो जाता है। यही कारण है कि अंडों से निकलने के बाद उनके कांटेक्ट से बचना ज़रूरी होता है। हालाँकि ये टर्टल्स बड़ी संख्या में पाए जाते हैं, पर पिछले कुछ वर्षों में oliveridley turtles की आबादी में 30 से 50 प्रतिशत तक की गिरावट देखी गई है, जिससे उनकी आबादी खतरे में पड़ गई है और आईयूसीएन द्वारा उन्हें लुप्तप्राय प्रजाति माना जा रहा है। भारत में समुद्री कछुओं को वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 की अनुसूची एक के तहत संरक्षित किया गया है। इसका मतलब है कि उन्हें सर्वोच्च सुरक्षा दी जाती है और उन्हें कोई भी नुकसान पहुंचाना कानून द्वारा दंडनीय अपराध है। oliveridley कछुओं के मुख्य खतरे अंडों और बच्चों का शिकार, समुद्री प्लास्टिक वेस्ट से उलझना और मछली पकड़ने वाली जाल में फंसना शामिल है। Odisha सरकार ने मछुआरों के लिए टर्टल एक्सक्लूडर डिवाइस का उपयोग करना अनिवार्य कर दिया है, जिससे oliveridley कछुओं के संरक्षण में सहायता मिल रही है। एक और बात, इन कछुओं का सेक्स डिटर्मिनेशन यानी लिंग का निर्धारण जेनेटिक नहीं होता, बल्कि इस बात का निर्धारण कि ये कछुए नर होंगे या मादा, इस बात पर निर्भर करता है कि इनके अंडों को किस टेम्परेचर में इंक्यूबेट किया गया है। अगर इंक्यूबेशन के दौरान अंडों को 28 डिग्री सेल्सियस या इससे कम तापमान मिलता है, तब अंडों से नर विकसित होते हैं, और जब अंडों को 31.5 डिग्री सेल्सियस या इससे ऊपर का तापमान मिलता है, तब मादाएं विकसित होती हैं। इसलिए ग्लोबल वार्मिंग से बढ़ रहे टेम्परेचर से इन कछुओं की सेक्स रेशियो भी बुरी तरह से प्रभावित हुई है। भारत में oliveridley कछुओं की सुरक्षा के लिए नेस्टिंग के दौरान Gahirmatha सेंचुरी के अंदर और तट से 20 किलोमीटर दूर मछली पकड़ने की गतिविधियों पर प्रतिबंध लगा दिया जाता है। ये प्रतिबंध Odisha समुद्री मत्स्य पालन विनियम अधिनियम 1982 और Odisha समुद्री मत्स्य पालन नियम उन्नीस सौ तिरासी के तहत लागू किया गया है। इसके अलावा इंडियन कोस्ट गार्ड भी हर साल olive ridley turtle conservation programme operation Olivia चलाती है। और इसके अलावा जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा oliveridley टर्टल के कंजर्वेशन के लिए सैटेलाइट टैगिंग प्रोग्राम भी चलाया गया है। जब भी टैग किए गए कछुए पानी की सतह पर आते हैं तो कछुओं से जुड़ा सैटेलाइट ट्रांसमीटर ऑर्बिटिंग सैटेलाइट्स को सिग्नल भेजता है, जिससे कछुओं के Migration पाथवेज और की हैबिटेट का पता लगाया जाता है, जिससे इनके कंजर्वेशन में सहायता मिलती है। तो दोस्तों, ये थी oliveridley टर्टल से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आपको ये पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें। आज के लिए इतना ही, जल्द ही मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।